Hello friends, welcome to CONSTANCE MIND। मैं हूं दीपक। BHU में PhD का एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया है। BHU की साइट पर कुछ अपडेट आई हैं जिसमें कि लास्ट डेट अब 27/12/2023 है। इसमें कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकेंगे? इसमें BHU RET का जो एग्ज़ाम होगा उसके लिए लोग अप्लाई करेंगे, और जिस सब्जेक्ट में RET नहीं हो रहा है यानी कि उस सब्जेक्ट में पहले से NTA का CUET exam हो रखा है, तो ऐसे लोग भी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करेंगे। ठीक है, इनको एग्ज़ाम नहीं देना होगा, लेकिन जो BHU RET में अप्लाई करेगा उन्हें एग्ज़ाम देना होगा, और एग्जाम कैटेगरी वाले भी अप्लाई करेंगे। तो तीनों लोगों के लिए एप्लीकेशन आप कैसे करेंगे, कंफ्यूज मत होइएगा। हम थोड़ा सा डेमो एप्लीकेशन फिल करके आपको दिखाएंगे कि किस तरह से आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो इन तक देखिएगा। लास्ट डेट तो बता दिया हमने, यहाँ पर अप्लाई कैसे करना है वो देखते हैं। कट ऑफ, कट ऑफ की बात क्या रहेगी, क्योंकि इसमें एक नोटिफिकेशन भी आया है जो कि ओपन नहीं हो रहा है। जब नोटिफिकेशन ओपन नहीं हो रहा है तो फिर आपको कट ऑफ कैसे पता चलेगी, इसके बारे में बात करेंगे, सारी इन्फॉर्मेशन डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आपको बताते हैं आगे चल के। तो दोस्तों आप, तो दोस्तों आप आएंगे BHU online की वेबसाइट पे। यहाँ पे आने के बाद आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर दिखेगा PhD, BHU PhD 23-24 का सेक्शन। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, ये दिखा रहा है यहाँ पर last date for submission of PhD admission form 27 दिसंबर 2023। ठीक, तो ये तो आपको समझ में आ गया। यहाँ पर रिवाइज्ड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है, अगर आपने अभी तक इसे नहीं पढ़ा है तो ये बहुत पहले ही आ गया था। डिटेल वीडियो भी हमने बनाई है, उसे आप देख लीजिएगा या आप इसे पढ़ लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग। ठीक है, यहाँ पर सारी सीटें दी गई हैं, एप्लीकेशन की फ़ीस की डिटेल्स दी गई हैं, किसको किस तरह से अप्लाई करना है, अप्लाई करने के बाद क्या होगा, सब डिटेल्स हमने बहुत ही डिटेल से डिस्कस किया है। आप इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा और वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। तो अब यहाँ पर बात आती है कि आपको अप्लाई कैसे करना है। ठीक है, सबसे पहले तो ये दो लिंक है। ठीक है, इनमें से आप अगर CUET PhD का एग्ज़ाम दिए हैं, यानी कि NTA के द्वारा जो PhD exam हुआ था वो, तो आप कहाँ अप्लाई करेंगे, या आप RET के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप कहाँ करेंगे, अगर आप एग्जाम कैटेगरी के हैं तो कहाँ करेंगे, ये सारी डिटेल्स हम आपको बताते हैं। तो देखिए, ये RET जो एग्जाम कैटेगरी यहाँ पर लिखा है ये उनके लिए है जो नेट है या JRF है या कोई अदर फेलोशिप होल्डर है। ये सारे कैंडिडेट्स जो एग्जाम कैटेगरी में आते हैं, जिन्हें एग्जाम देना ही नहीं होता है, ना वो NTA का एग्जाम देंगे ना वो RET देते हैं, तो ऐसे कैंडिडेट्स को एग्जाम्प्ट माना जाता है जो किसी प्रकार का दोबारा एग्जाम नहीं देते हैं। ठीक है, तो ये एग्जाम कैटेगरी हो गई। अब तो मान लीजिए कोई RET exam देना है किसी को, ठीक है, तो वो यहाँ पर अप्लाई करेगा। ठीक, और मान लीजिए किसी का CUET PhD यानी कि NTA का RET है तो वो भी यहीं पर अप्लाई करेगा। ये जो पहला वाला सेक्शन है ये एग्जाम्स वाले कैंडिडेट्स का है। ठीक है, यहाँ पर ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर जो ये सेक्शन है ये सेक्शन एग्जाम वाले कैंडिडेट्स का है, एग्जाम वाले चाहे आप NTA का दिए हो चाहे RET देने जा रहे हो। और ये सेक्शन है एग्जाम कैटेगरी यानी कि नेट JRF वाले का। ठीक, अब हम ओपन करते हैं। मान लीजिए आपका RET या CUET PhD exam है तो आप ये सेक्शन ओपन कीजिए और इस पर आप सिंपली क्लिक कर दीजिए। ठीक है, जैसे क्लिक करेंगे आपको ये BHU UC and apply portal दिखेगा डॉट कॉम का। यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर दिखेगा एक एडमिशन नोटिफिकेशन। ये RET के लिए हमने खोला है, तो ये एडमिशन नोटिफिकेशन जब आप क्लिक करोगे तो ओपन नहीं हो रहा है। ठीक है, अगर ये नोटिफिकेशन ओपन हो जाता है तो इसमें आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सेक्शन किसके लिए अप्लाई करने का है और NTA PhD वाले किस तरह से अप्लाई करेंगे, कितना मार्क्स किसका है, कैसे अप्लाई करेगा। मान लीजिए बॉटनी में कोई अप्लाई कर रहा है, ठीक है, अब उसने 50% मार्क्स स्कोर किया है, ठीक, यानी कि 400 में से 200 मार्क्स उसने स्कोर किया है और वो है अनरिजर्व कैटेगरी का, तो वो अप्लाई कर सकता है, ठीक। ऐसा DU में था, लेकिन इस नोटिफिकेशन में भी ऐसा ही कुछ होगा जो कि अभी ओपन नहीं हो रहा है, बाद में ओपन होगा, लेकिन अभी जब तक नहीं ओपन होता है हम ये मान के चलते हैं कि अनरिजर्व वाले अगर 50% स्कोर किए हैं NTA PhD exam में तो यहाँ पर वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। और दूसरा पॉइंट ये कि अगर कोई SC, ST, OBC, PWD या EWS कैटेगरी का है तो वो 45%, मान लीजिए कोई रिजर्व कैटेगरी का है तो 45% स्कोर किया है, मानी 180 नंबर वो स्कोर किया है, तो वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। अभी के लिए हम इतना मान के चलते हैं क्योंकि दिक्कत ये है कि नोटिस जो है वो ओपन नहीं हो रहा है, ये नोटिस ओपन नहीं हो रहा है, तो इसलिए हम ये मान के चलते हैं। अब आपको मान लीजिए आप अगर संतुष्ट नहीं होते हैं तो आप रजिस्ट्रेशन करके ट्राई कर लीजिए, पहले तो आपका फ़ीस नहीं लगेगा, आपको पता चल जाएगा। तो फ़ीस तो एकदम लास्ट में पे करनी है, तो आप अगर चाहें तो पे इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, रजिस्टर योर सेल्फ का ये बटन है, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डालनी है, उसके बाद पासवर्ड बनाना है, री इंटर करना है पासवर्ड को। और मान लीजिए आप दोनों पोर्टल पर एक ही ईमेल आईडी से रजिस्टर करना चाहते हैं, Exempted और RET, ठीक, तो दोनों पोर्टल पर आसानी से कर सकते हैं। मान लीजिए आप इस RET वाले पोर्टल पर आ, कर रहे हैं, ये RET का पोर्टल है, यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डाला, सब कुछ भरा, आपका रजिस्ट्रेशन हो गया। तो दूसरे पोर्टल पर जब आप आए जाएंगे तो सिर्फ एक बार आपको पॉपअप दिखेगा, उसे टिक करना होगा, आसानी से हो जाएगा, दोनों में बार बार आपको रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ेगा। तो हमने चेक करने के लिए ट्राई किया है, ईमेल आईडी, पासवर्ड, उसके बाद आवेदक का नाम और डेट ऑफ बर्थ, लिंग, उसके बाद पिता का नाम, माता का नाम, एड्रेस डाल देना है आपको, मोबाइल नंबर। फिर आप जब साइन अप करेंगे तो आपके ईमेल पर एक मैसेज आएगा, ठीक है, और ईमेल पर इस तरह से आपको activate your registration for BHU entrance test ऐसे करके मेल आएगा। इसमें आपका नाम लिखा होगा, उसके बाद ईमेल आईडी, पासवर्ड सब कुछ लिखा होगा। यहाँ पर आपको ये कोर्स लिखा होगा, अगर आप एग्जाम कैटेगरी के लिए कर रहे हैं तो उसके लिए, RET के लिए कर रहे हैं तो उसके लिए आपको एक एक्टिवेशन यहाँ पर कोड लिखा होगा, ठीक है, ये देख सकते हैं एक्टिवेशन कोड लिखा है और ये लिंक है, ठीक है। इस कोड के को आपको एक्टिवेट करना है तो आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे, डायरेक्ट इस लिंक पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको ये कोड डालना है, एक्टिवेशन कोड। फिर आपका दिखाएगा कि रजिस्ट्रेशन आपका सक्सेसफुल हो गया है, ठीक है, यानी कि आपका रजिस्ट्रेशन एक्सेप्ट कर लिया गया है। तो इसके बाद फिर आपको लॉगिन करना है। अब हम लॉगिन करके दिखाएंगे। तो ये एंट्रेंस पोर्टल है, रजिस्ट्रेशन अब आपका हो गया। अब आपको क्या करना है, जब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाए, आपको मेल पर डिटेल मिल जाए कि आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया, तो आप यहाँ पर साइन इन के बटन पर आएंगे, ईमेल आईडी अपनी डालेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर पासवर्ड इंटर करना है। उसके बाद जब आप पासवर्ड इंटर कर देंगे तो आपको साइन इन के बटन पर क्लिक करना है, तो आप साइन इन हो जाएंगे। साइन इन होने के बाद यहाँ पर आपको दिखेगा क्या स्टेप्स। सबसे पहले वह एप्लीकेशन फॉर्म है, फिर प्रीव्यू फॉर्म है, फिर मेक पेमेंट है, प्रिंट करने का, तीन यहाँ पर 5 स्टेप्स हैं। ये एग्जाम कैटेगरी का फॉर्म हम फिल कर रहे हैं, एग्जाम कैटेगरी का नहीं है ये। सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म, फिर प्रीव्यू है, मेक पेमेंट तीसरा पॉइंट, फिर आप प्रिंट करेंगे, ठीक है। उसके बाद है आपका एग्जाम शेड्यूल। अब हम यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक कर रहे हैं। एप्लीकेशन फॉर्म पर जब आप क्लिक करेंगे तो हमने कुछ फिल कर लिया था, तो अभी इनकम्प्लीटेड स्टेटस सब दिखा रहा है, आप देख सकते हो ये application for RET admission, application detail भरना है सबसे पहले, तो आप डिटेल भरना है। तो इसको कैसे करेंगे, इसमें बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं होगी। सबसे पहले आप मेन डिसिप्लिन सेलेक्ट करेंगे। तो मेन डिसिप्लिन सेलेक्ट करने के लिए ऊपर आपको ये दिखेगा, इसमें यहीं पर चीज़ें आपको समझ में आएगी। मान लीजिए ये जो शो कर रहा है अगार तंत्र, इसमें एन टी आर ई टी लिखा है, तो आप एन टी आर ई टी के जब जैसे ही इसको चूज करोगे तो आपसे एप्लीकेशन नंबर मांगेगा। अगर आप B H U R E T choose करते हो जिस सब्जेक्ट को, उसमें तो फिर आपको फिल करना होगा। अब हम जैसे एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स पहले चूज करते हैं, ठीक। अब हम एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स जब चूज करते हैं तो यहाँ पर किसी भी प्रकार का एन टी ए का एप्लीकेशन नंबर नहीं मांग रहा है, ठीक। लेकिन इसके लिए तो फ्रेश एप्लीकेशन है, आपको अपना पीजी का डिटेल भरना होगा, PG discipline code, qualifying PG examination, तो ये तो आपका qualifying PG examination agriculture economics ही होगा, तो इस तरह से होगा। अब मेन डिसिप्लिन आपने अगर बदल दिया, मान लीजिए मान लीजिए आप यहाँ पर बॉटनी चूज कर लेते हैं। बॉटनी देखिए, क्योंकि बॉटनी का एन टी ए एग्ज़ाम कराया था तो इसे हम चूज करके देखेंगे। तो चूज कर लिए एंड हमने बॉटनी, जैसे ही आप बॉटनी चूज करेंगे आपको नीचे सेक्शंस यहाँ पर मिल जाएंगे। अब बॉटनी चूज कर लिया आपने, फिर यहाँ पर fill main discipline course code, तो यहाँ पर अगर कोड आपको देखना है तो क्लिक here for code पर करके कोड देख सकते हैं। बॉटनी का कोड जो है वो है डबल एट फाइव, तो इसको आपको भर देना है। फिर पीजी एग्जामिनेशन सेलेक्ट करना है आपको, बॉटनी से आ, हुआ है। अब यहाँ पर जो बॉटनी का फर्स्ट प्रेफरेंस तो आपने बॉटनी दे दिया, उसके बाद आपको और एलाइड डिसिप्लिन्स के भी चांसेस मिलेंगे, जैसे कि सेकंड एलाइड डिसिप्लिन आपका बायोटेक्नोलॉजी आप चूज कर सकते हो, यहाँ पर एनवायरनमेंट साइंस भी चूज कर सकते हो, और उसके बाद यहाँ पर अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी चूज कर सकते हो। फिफ्थ रेफरेंस आप कोई एक्सपेरिमेंटल मेडिसिन सर्जरी, तो इस तरह से आपको चार पांच और ऑप्शन मिलेगा। फिर यहाँ पर आपको एनटीए का एप्लीकेशन नंबर डालना है, ठीक, और एनटीए एप्लीकेशन नंबर दोबारा डालना है। फिर कैंडिडेट्स नेम जो आपने रजिस्ट्रेशन किया था तो सो ही सो ही करेगा। अब बाकी डिटेल्स आप इसी तरह सारा डिटेल्स भरेंगे। फिर एड्रेस आपको भरना है, करस्पॉन्डेंस एड्रेस, पिन, मतलब आप डिटेल्स में आपको सब कुछ भरना है, ठीक। फिर आप सेव एंड कंटिन्यू पर नीचे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर का सेक्शन है। जब आपका एक सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा तो आपका दूसरा सेक्शन ओपन होगा, ठीक। तो इस तरह से ये आर ई टी का एप्लीकेशन होगा। और मान लीजिए आपको आर ई टी का नहीं करना है, ठीक है, यानी कि इस सेक्शन में आपको नहीं करना है, आपको एग्जाम कैटेगरी में जाना है, तो सिंपली आप एग्जाम कैटेगरी पर क्लिक कर दीजिए और क्लिक करने के बाद फिर रजिस्टर करेंगे, सेम प्रोसीजर रहेगा। फिर आप साइन इन करेंगे, तो साइन इन करने के बाद आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है। फिर आप साइन इन करेंगे, साइन इन करने के बाद सेम प्रोसीजर एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करना है और एप्लीकेशन फॉर्म में आपको सबसे पहले एप्लीकेशन की डिटेल्स भरनी है। तो डिटेल्स में आप मेन डिसिप्लिन मान लीजिए यहाँ पर बॉटनी, जैसे हमने बॉटनी ही सेलेक्ट किया था तो बॉटनी ही करेंगे। और बॉटनी का जो डिसिप्लिन कोर्स कोड है वो है डबल एट फाइव, ठीक है, ये डबल एट फाइव है। यहाँ पर पीजी एग्जामिनेशन बॉटनी ही कर लीजिए आप। फिर आप सेम प्रेफरेंस भरेंगे, उसके बाद डिटेल सब सेम रहेगा। इसके बाद इंफॉर्मेशन ऑफ नेट जेआरएफ, तो आर यू जे आर एफ या नेट एक्सेट्रा क्वालिफाइड तो आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप नेट क्वालिफाई हैं तो नेट सेलेक्ट कीजिए, जे आर एफ है तो जे आर एफ, अदर अगर हैं तो उसे आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा, ठीक। तो आप जे आर एफ है तो जे आर एफ सेलेक्ट कीजिए। Qualifying year of NET J R F, तो उसे अगर आपका मान लीजिए दो हज़ार बाईस, इक्कीस, बीस, उन्नीस, तो आप अगर बाईस के हैं तो बाईस आप डाल दीजिए। और semester of qualify year of NET J R F etcetera.
तो सेमेस्टर बिटवीन जुलाई दिसंबर है या जनवरी जून है, तो उसके according. Name of testing agency, तो यूजीसी का है तो यूजीसी आप डालिए। डेट ऑफ अवार्ड आप नेट जेआरएफ एक्सेट्रा, तो इसमें आपको क्या करना है, डेट अपना भरना है, ठीक। If you are JRF then it is valid up to, तो कब तक वैलिड होगा अगर आप जेआरएफ हैं तो वो भी आप डालिए। फिर बाकी सेम डिटेल्स जैसे उसमें आपने भरा था, भर के आपको आगे बढ़ना है। तो दोस्तों अब मान लीजिए आपका रजिस्ट्रेशन हो गया, एप्लीकेशन हो गया, तो अब यहाँ पर बात आती है इन तीनों कैटेगरी में। हम तीनों कैटेगरी की बात करेंगे। एक है BHU RET, ठीक, और एक हो गया आपका NTA RET, और एक हो गया एग्जेम्प्ट कैटेगरी, ठीक है। इसके बाद इन लोगों को करना क्या होगा, ठीक है, तो इनका तो डायरेक्ट एग्ज़ाम होगा। एग्ज़ाम जैसे आरईटी पहले होता था उसी तरह, और उसके बाद इसमें आपको एग्ज़ाम में जो मार्क्स स्कोर करेंगे उसके बाद आप इंटरव्यू के लिए बुलाए जाएंगे, ठीक है। ये हो गया एग्ज़ाम की बात, क्योंकि कुछ सब्जेक्ट में NTA RET नहीं होता है तो उस सब्जेक्ट में BHU RET हुआ है, जैसे एग्रोनॉमी वगैरह, तो इनका ये सिस्टम हो गया। अब NTA RET की बात करें तो मान लीजिए आप NTA RET के थ्रू जा रहे हैं तो आप सिंपली एप्लीकेशन कर लेंगे अपना। उसके बाद यहाँ पर जो NTA RET वाले हैं उन्हें वेट करना होगा किसके लिए, सेलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट के लिए। जब सेलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट आएगी इंटरव्यू के लिए, तो लिस्ट जब आएगी उसी का आपको वेट करना है। एप्लीकेशन करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, आप सिंपली वेट करेंगे किसका, लिस्ट फॉर इंटरव्यू। इंटरव्यू की जो लिस्ट आएगी उसी का आपको वेट करना है। Exempted, Exempted कैटेगरी वालों की बात करें तो इन्हें टेक्स्ट भी देना होगा, ठीक। ये टेक्स्ट भी देंगे जिसमें इन्हें रिसर्च प्रपोजल राइट करना है, ठीक है। वैसे रिसर्च प्रपोजल इंटरव्यू में सबको लगेगा, सब लोग रिसर्च प्रपोजल इंटरव्यू में अपना अपना अपलोड करेंगे या आपको लेके जाना होगा, ठीक है। तो इस तरह से इंटर रिसर्च प्रपोजल तो सबको लगेगा, सब लोग अपना अपना रेडी करके रखें। कोई दिक्कत आती है तो इसका फॉर्मेट आप शोध गंगोत्री पोर्टल से डाउनलोड कर सकते हैं बहुत सारे। तो ये, ये रिसर्च प्रपोजल राइट करेंगे, टेक्स्ट बी होगा ये, और इसके बाद इस टेक्स्ट बी में जो क्वालिफाई हो जाएगा वो इंटरव्यू के लिए जाएंगे, ठीक। और इन तीनों कैटेगरी में अगर आप किसी भी कैटेगरी में जा रहे हैं और आप नेट या जेआरएफ हैं तो नेट वालों को ढाई नंबर मिलेगा एक्स्ट्रा और जेआरएफ वालों को पाँच नंबर एक्स्ट्रा, ठीक। चलिए, तो सारी डिटेल्स हो गई। एक बार इन्फॉर्मेशन बुलेटिन की बात करते हैं। इसमें रिवाइज्ड जानकारी है, मतलब कि पहले भी हम इस पर डिटेल वीडियो बना चुके हैं, बट आपको मोटा मोटी यहाँ पर जो डिटेल्स हैं वो बता देते हैं। यहाँ पर सबसे पहले एलिजिबिलिटी है, फिर जो है यहाँ पर सब्जेक्ट सीट की डिटेल्स है। तो यहाँ पर आरईटी Exempted कैंडिडेट्स कौन कौन से रहेंगे, हु हैव क्वालिफाइड नेट या JRF conducted by UGC, CSIR, ICMR, ICAR, DBT and other government testing agencies, other national test, ठीक है। ये सेक्शन जी में डिटेल्स हैं, बताया था हमने। आरईटी, तो आरईटी में जिस सब्जेक्ट्स में नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए एग्जाम नहीं हुआ है पीएचडी का, उसमें आरईटी होगा। तो BHU RET के लिए हमने बताया आपको अप्लाई करना है और फिर उनका इंटरव्यू होगा। और NTA PhD entrance ये भी बी के अंतर्गत आता है, आरईटी के अंतर्गत ही, ठीक है। दो ही सेक्शन है ही, एक Exempted है, एक आरईटी है। तो आरईटी में दो आरईटी हैं, एक BHU RET जो होगा, NTA RET जो हो चुका है। तो इसकी भी एप्लीकेशन आपको करने हैं और सीटों की डिटेल्स ये दी गई हैं, आप चेक कर लीजिएगा। और साथ में कोड भी, ये जो कोर्स का कोड दिया गया है ये आपको एप्लीकेशन में फिल करना पड़ेगा, तो इसे भी देख के चलिएगा।
अब यहाँ पर अप्लाई कैसे करना है उसके लिए पहले ही इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में डिटेल्स दी गई थी, जो कि अब एप्लीकेशन स्टार्ट भी हो चुका है। 27 दिसंबर 2023 लास्ट डेट है, बाद में लास्ट डेट बढ़ेगी भी, बढ़ने के चांसेस रहते हैं, एक एक बार तो बढ़ी जाती है डेट, ठीक है। एप्लीकेशन की फ़ीस, तो अगर आप सिर्फ BHU RET के लिए एप्लीकेशन करना है, यानी कि आपको एग्ज़ाम देना है, आप NTA एग्ज़ाम नहीं दिए हैं, और तो आपको यहाँ पर फ़ीस जनरल OBC WS का 600 है, SC ST PWD का 300 है। अब इन लोगों को अलग कर दीजिए। अब आता है ऐसे कैंडिडेट्स जो Exempted कैंडिडेट्स हैं, यानी कि नेट JRF वाले, और ऐसे भी कैंडिडेट्स जो NTA PhD RET दिए हैं, तो इनको सेम फीस लगेगी, यानी कि जनरल OBC WS को 200 रुपये और SC ST PWD की 100 रुपये। तो ये एप्लीकेशन फ़ी हो गई, जो कि थर्ड स्टेज में एप्लीकेशन के थर्ड लास्ट स्टेज में प्रिंट आउट से पहले आपको जमा करनी पड़ेगी ऑनलाइन, ठीक। तो ये डिटेल्स दी गई हैं। तो जो मेन जानकारी थी वो हमने आपको बता दिया। यहाँ पर अभी भी नोटिफिकेशन जो दिया गया है यहाँ पर वो ओपन नहीं हो रहा है। अगर ये ओपन हो जाता तो ये क्लियर हो जाता कि कौन लोग इसमें कितने मार्क्स वाले कैंडिडेट्स NTA के वो अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि भी नोटिस ओपन नहीं हो रही है तो आप थोड़ा सा अगर मेहनत करेंगे, एफर्ट लगाएंगे, तो आप रजिस्टर करके भी ये चीज़ें पता कर सकते हैं। अगर आप 50% स्कोर किए हैं अनरिजर्व वाले और SC ST OBC PWD वाले 45%, तो आप इसे करके ज़रूर ट्राई करें, ठीक है। नोटिस आती है तो आपको Telegram पर भी अपडेट देंगे और एक बार वीडियो फिर भी बन जाएगी। तो जो कुछ ना समझ में आया हो आप पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching.